नमस्ते, मैं हूँ देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करते हैं फिल्टर्स की। हम कोई भी साउंड सुनते हैं वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड होती है, लो, मिड और हाई। इसका मतलब क्या है? कोई भी साउंड जो हम सुनते हैं इस दुनिया में, गिटार, पियानो, आवाज़ें, पंछी, किसी भी तरह की आवाज़, वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के बीच में ही हम सुनते हैं। 20 हर्ट्ज से नीचे की साउंड्स या 20,000 के ऊपर की फ्रीक्वेंसीज भी दुनिया में एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन हम नहीं सुन पाते। कुछ आइडियल कंडीशंस के दौरान हम कुछ एक्स्ट्रा सुन पाते हैं, पर डेफिनेटली म्यूजिक प्रोडक्शन में हमारे काम की वो नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल डॉग विसल, अगर आप सर्च करेंगे गूगल पे डॉग विसल तो शायद वो 40, 45, 50 हज़ार हर्ट्ज के ऊपर की सीटी होती है जो पुलिस वाले या आर्मी यूज़ करते हैं, क्योंकि जब वो विसल ब्लो करते हैं तो कुत्तों को तो सुनाई देती है लेकिन इंसानों को नहीं, और जो डॉग ट्रेंड होते हैं उनसे काफ़ी हेल्प मिलती है। ठीक है, हम यहाँ बात करेंगे 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज या 20 किलो हर्ट्ज के बीच में। अब ये जो साउंड है ये तीन हिस्सों में क्या डिवाइडेड है? Low frequency, mid frequency, high frequency. आपकी गाड़ियों में ज्यादातर दो नॉब्स होती हैं, बेस और ट्रेबल। जो बेस होती है वो लो मिड की तरफ और जो ट्रेबल होती है वो हाई मिड की तरफ। ये दो साउंड्स को बूस्ट या अटेन्युएट करती है, यानी कि लोज मेरी बेस और हाइज मेरी हार्श या तीखी फ्रीक्वेंसीज। ठीक है, अब यहां पर हम बहुत इंपॉर्टेंट तीन फिल्टर्स की बात करने वाले हैं। फिल्टर्स बहुत तरह के हैं, लेकिन जब हम बेसिक कैटेगराइज करते हैं तो तीन फिल्टर्स में वो डिवाइड हो जाते हैं। लो पास फिल्टर तीन तरह के होते हैं। अगर हम सिर्फ फिल्टर वर्ड बोल रहे हैं तो भी लो पास की बात हो रही है, या फिर बताया ही जाएगा कि लो पास फिल्टर ऑन कर दो। ठीक है, लो पास फिल्टर में क्या हुआ, मेरी लो फ्रीक्वेंसीज और मिड फ्रीक्वेंसी चलती रही, यानी पास हुई, लेकिन जो हाई फ्रीक्वेंसी है, जो तीखापन था, वो कट हो गया। अभी हम थोड़ी ही देर में स्टूडियो वन में करके भी देखेंगे। ठीक है, इसके बाद आती है मेरी high pass filter. High pass filter में क्या होता है, जो मेरी हाई फ्रीक्वेंसीज थी वो तो सुन रही हैं, मिड भी थोड़ी बहुत सुन रही हैं, लेकिन लो जो है वो कट हो गई लेफ्ट साइड से। लो पास में राइट साइड से मेरी हाईज कट हो गई थी, यानी तीखापन, सिर्फ बेस रह गई थी। और हाई पास फ्रीक्वेंसी में मेरे हाईज तो सुन रहे थे, लेकिन जो लो थी, जो बेस थी साउंड के अंदर, वो मैंने कट कर दी। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है बैंड पास फिल्टर। उसके अंदर बेस और हाईज दोनों ही काट दी जाती हैं और बीच की जो मिड फ्रीक्वेंसीज हैं वो ही सुनाई देती हैं। इन दोनों को हम जितना ही पास लेके आते रहते हैं उस तरह ही रेडियो या मोबाइल इफेक्ट्स बनते जाते हैं।
ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब ये तीन तरह के फिल्टर अब हम यहाँ पर करके देखने वाले हैं। यहाँ पर बहुत सारे मेरे पास प्लगइन्स हैं, जिसके अंदर एक प्लगइन है प्रो EQ। EQ एक बहुत इंपॉर्टेंट फिल्टर है, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लगइन है जो आपकी ज़िंदगी में, म्यूजिक प्रोड्यूसर्स की ज़िंदगी में एक अभिन्न अंग होगा। EQ मतलब इक्वलाइजर। मैंने इसे पकड़ा, ड्रैग एंड ड्रॉप, बहुत ही आसान, आपके सामने ये खुल गया। फिलहाल मैं इसे नहीं छेड़ रहा हूं, ऑफ ही रखते हैं। एक बार साउंड सुन लेते हैं कि ये है क्या। बहुत बढ़िया। चलिए मैं यहां पर आपको दिखाऊं, आपके पास यहां पर काफी सारी नॉब्स हैं और जो भी नॉब के कुछ सेट बने हुए हैं, अगर हम उनके ऊपर देखें तो यहां क्या लिखा है, लो कट, हाई कट। वही जो अभी हमने दो फिल्टर देखे, एक में लो कट हो जाएगा, एक में हाई कट हो जाएगा। ठीक है, लीनियर फेज लो कट, अभी हम इसकी बात नहीं कर रहे, हम देख भी सकते हैं लिखा है phase linear low cut active, अभी हम इसकी बात नहीं करेंगे, मास्टरिंग के दौरान करेंगे। यहां जाते हैं, लो फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ये गए मिड फ्रीक्वेंसी और ये हाई फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो तीन तरह के हमारे पास दिए गए हैं, लो, मिड और हाई, और बीच में हमें दिए गए लो और मिड के बीच का, जैसे मैंने आपको बताया लो मिड फ्रीक्वेंसी और हाई और मिड के बीच का हाई मिड फ्रीक्वेंसी। इसके अलावा यहां पर गेन रह गया है कि ये सब जो भी हम यहां पर ट्वीक करेंगे वो करने के बाद फाइनल जो मेरा वॉल्यूम कितना होगा। तो सबसे पहले हम यहां पर लो कट ऑन कर देते हैं। मैं प्लगइन को ऑन करता हूं और जैसे ही मैं लो कट पे ऑन करूंगा, आपने देखा ये कट यहां पर आ गया। ये क्या बन रहा है मेरा, वही हाई पास फिल्टर जो हमने देखा ही था। हाइज मेरी पास है और लो मेरा कट हो गया, यानी कि लो कट को हम हाई पास भी बोल सकते हैं और हाई कट को हम लो पास भी बोल सकते हैं। ये एग्जैक्टली वही शेप बन गई जो हमने देखी थी फिल्टर की। अब ये जो है, ये जो स्टीप है, इसे भी हम यहां कंट्रोल कर सकते हैं कि कितनी मुझे चाहिए, और टाइट या एकदम ब्रिक वॉल स्टाइल में एकदम टाइट हो गई, राइट। अगर मैं इस नॉब को बिल्कुल नीचे तक ले जाऊं तो आप देखेंगे यहां पर लिखा है 20 हर्ट्ज और ये एकदम हाई तक क्या है, 20 किलो हर्ट्ज या फिर 20,000 हर्ट्ज। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि आप कहां से कट करना चाहेंगे। मैं जैसे इसे धीरे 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 बढ़ाता जाऊंगा, आप सुनिएगा गिटार के अंदर की जो बेस है वो कट होती जाएगी। बेस एकदम कट हो गई और मैं इतना ज्यादा ले गया कि हाइज भी कट हो गई।
वापिस से बेस आ गई, कितना ही आसान, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं यहां से कट कर लेता हूं। अब हम बात करते हैं यहां पर हाइज की। इसका मतलब क्या है, जैसे ही मैंने हाई कट ऑन किया, ये देखिए यहां पर एक कट आ गया। अगेन मैं उसकी स्टीप यहां से रख सकता हूं, जितनी मुझे टाइट या कम रखनी हो मैं एकदम टाइट रखूंगा। चलिए आ गया। अब मैं जैसे जैसे इसको कट करता जाऊंगा, जो मेरा हाई कट है यानी कि ये मेरा लो पास फिल्टर है, ये मैं इधर लेके जाता रहूंगा और जो भी उसकी हाई फ्रीक्वेंसीज है, जो तीखापन हमें सुनाई दे रहा है, वो कम होता जाएगा। ध्यान से देखिएगा, लो कट फिलहाल मैं हटा देता हूं। हम देख रहे हैं हमने हाइस काट दिए और केवल बेस रह गई, हम सिर्फ बेस सुन पा रहे हैं। तो ये एग्जैक्टली वही शेप बन गई जो हमने देखी थी लेक्चर के शुरुआत में। ये क्या है? लो पास फिल्टर यानी हाई कट। मैं वापस खोलता हूं और अगर मैं इसको भी ऑन कर देता हूं कि चलिए मैं थोड़ा सा बेस भी काट दी और मैंने काफी हद तक हाइज भी काट दी, तो अब देखिएगा आपको लगेगा फोन या रेडियो की आवाज बन जाएगी। जैसे कोई लो फाई सॉन्ग्स होते हैं उसके अंदर भी ये चीज की होती है। ये हुआ मेरा बैंड पास फिल्टर, जैसा कि हमने अभी देखा ही था। तो ये तीन तरह के फिल्टर हैं। इसके बाद ये और फिल्टरिंग किस तरह से काम आने वाली है हम इसके अगले ही लेक्चर में देखेंगे। ये सभी नॉब्स क्या काम करती है। इक्वलाइजर एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टूल है और बिना इक्वलाइजर के आपका कोई भी सॉन्ग, दुनिया में कोई भी तरह का म्यूजिक आप तक पहुंचता ही नहीं। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इत्मीनान से सीखेंगे। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.